हेलो गाइज वेलकूम टू माई चैनल कैसे आप लोग उमीद अच्छे होंगे और हम लोगी तरह स्माइल कर रहे होंगे तो आप लोगों की बार-बार कमेंट आ रही थी कि कोटी बताओ कोटी बताओ कोटी की स्टीचिंग और कटिंग बताएं तो हम लोगों ने आज इसी ट फ्रेंड हमने इस कोटी के लिए सेलेक्ट किया है रेड कलर का कपड़ा इसी रेड कलर की कोटी बहुत अच्छी लगती है तो पहले आप लोग इसका नाप देख लीजी हम आपको नाप दिखा दे रहे हैं तो सीन हमारा है 30 इंची का और लंबा 24 है और कमर पर हमारा है 27 और कंधा की चोड़ाई है बहुत 13 इंची तो ये रहा हमारा नाप इसी के अकॉर्डिंग हमें बनानी है कोटी तो फ्रेंड इसी तरीके साब को इसे दो पार्ड में मिच्छा लेना है इसी तरीके से उसके आप हम इसकी फिगर की सबसे पहले फेजर की चोणाई नापे में उसके लिए हमारा तीस इंची था तो उसका हाफ होता पंदर तो पहले पंदर निशनल लगाएंगे झाल शकुल्र धार हुआ है देखिए कपडा बिलुकुल ठीक है क्योंकि इस तरफ हमें देडिंकी रखनाना और इस तरफ भी देडिंकी एश्टर रखना तो fan पह्तना अला है हमारा कपड़ा बिलुकुल फेसे तो फिर इसकी लेंथ हमारी थी 14 इंची तो हम तो हमें 4 इंज निशान लगाइंगे हम मार्जन के लिए मोदि शूम निशान लगाएंगे इस तरीके से इसे रख लेना है उसके बार यहां पर जाइंची पर हमें इसना लगाना है इस तरीके से थोड़ा धोड़ा करके यहां पर इस तरीके से लगा लेगे इस तरीके से लगा लेगे तरीके से उसके बाद यहां से थोड़ा सा लिया लिया है यहां से घुमा घुमा के थोड़ा सा आधी इंची मतलब आधी इंची करें रांड में सेफ दे देंगे इस तरीके से और इसके बाद इसके करेंगे करेंगे तो यहां पर डाउट होगा कितना काटा यहां पर आधा इंची काटा है इसे भी हटा देंगे इसके बाद एक पार्ट को हम अलग हटा देंगे यहां से थोड़ा सा और आगे का पार्ट है इसलिए यहां पर आधा आधा इंची आधा पार्ट है और इसके बाद इसे कार्ट देंगे अब हम यहां पर आधा इंची सिर्प आधा इंची पर कैसे निसर लगाएंगे उसके बाद आधा इंची और है पूरा काट देंगे आधा आधा इंची कि यह हमारा दो पार्ट हो चुके हैं आगे के और लेफ और राइट नहीं हैं और यह था हमारा पीछे का पार्ट के तयार हैं कोटी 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 एगे के पार्ट अटैच्स करनी से तरीके से चलिए पहले यहां पर देख लीजिए यहां पर हमें यहां पर थोड़ा सा ही लगाना चलाइब और यहां पर इस तरीके से अराउंड डाउन करना है क्यांते हैं तो सोल्डर यहां पर करते हम त्षाल करें के इसके लिए धूरा से डाउन करना है तो पहले हम इसकी लगा लेते हैं है ओर्टो देखिए इसी तरीके से ट्रबाइव रवालाइन है द्युती हैं लगा लेखी कि इस तरीके से से अधूल फैला हुआ होगा यहां पर थोड़ा दबा होगा क्योंकि यहां पर हमने तढ़ा जादा दाब दियाहैं दोरों को सिलाई लगानी है उसके बाद इनको आधा अधा इनको थोड़ा थोड़ा मोड़ के इस तरीके से इस तरीके से यहां पर सिलाई लगा लेगे यहां तक फ्रेंट हमने ये सिलाई लगा रखी है यहां से ज्यादा नहीं स्रिफ आधा देंची हमने मोड के इस तरफ को इस तरफ सिलाई लगा रखी है यह हमारा बैक साइड है बैक साइड ही हमें पलटके सिलाई लगा लेनी है और यह रहा हमारा फ्रेंट उसके बाद हमारा काम है यहाले वाले संदलटा थोड़ा से हलके हलके यहाँ पर हमें मोर कर इस तरीके से सिलाई लगा लैनी है. इस सेप में हमें सिलाई लगा लेनी है तो यहां पर हम सिलाई लगा लेनी है और इसी तरीके सब इस सैड़ भी सिलाई लगा लेंगे अब फ्रेंड हम लगाएंगे इसमें कॉलर के लिए पहले हमेंसे वीते से नापेंगे कितना हमारा कॉलर जा रहा है इसके लिए यहां से पकड़ेंगे और इस तरीके से हम पहले कॉलर को नापेंगे हमारा कॉलर आ रहा है साड़े तेरा अंची साड़े तेरा अंची का हम कॉलर पहले बकरम काटेंगे रोग ले तो फ्रेंड इसके लिए हमने बकरम थोड़ा से लिया है और इसकी लेंद रखे हमने 24 अंची कि देखा tutorial कि आ से कहा हम कि दोगाले टोगले इसना कि दोगाईज़ होने सब्सूर्ण हाथ लगाइज रखे को ऐसे दोध करेंगे बीच में लगाएंगे और उसके बाद हम यहां से इस तरीके से राउंड में इस तरीके से में डाउन करना राउंड में तो यहां डाउन करेंगे पहले उसके बाद यहां से हम कटिंग करेंगे कि यहां पर हमने इतना डाउन सब्सक्राव है थोड़ा सा उठा कर हम यहां से यहां तब कि इस तरीके यहां इतना नहां कादू ना थोड़ा कम कादव यह वाल पार्ट इससे थोड़ा खम मघाट नई श्यमिंद आप अपनें немножist за तरीके से शेप आना चाहिए उसके बाद यहां पर हमें क्या करना है यहां पर इस तरीके से यह वनना चाहिए इस तरीके से राउंड में हमें कटिंग करनी है कॉलर के सेप में कि अब इसकी हम कर लेंगे कटिंग है कि यह हमारा कॉलर बनके तया है कि अब इसे हम कपड़े पर स्टिच करेंगे कि रोक लेंगे जो इस्टा कपड़ा था उसी तरह में से रख लेंगे इस तरीके से रख लेंगे और इस तरब थोड़ा थोड़ा कपड़ा काटके हम आधा इंची यहां पर काटके अधर आज़ा थोड़ा काट लेंगे इस तरह बाद में हटा देंगे हुआ हुआ है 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 इस पर हमें सही से किस तरह बिठा लेंगे इस तरीके से यहां पर पहले हम लगाएंगे इस तरीके से कि यहां से इसी तरीकी से सिलाई लगानी है और इस तरफ देखिए अब बहुत ही अच्छी तरीकी से लगानी सिलाई सफाई में उसके बाद हम क्या करेंगे कि इस पर हमें सिलाई लगानी है कि इस बहुत ही किनारे पर सिलाई लगा लेनी है यहां से लाकर यहां से इस तरीके से इस दिखाते हैं आपको आपको झाल झाल भी अगरो भी का दी ना हमें इस तरीकी से मारकिंग इसलिए करनी है क्यूंकि जब हम इसलाई लगाँगे तब इतना ही दबाएंगे तिना ही कपड़ा दभाएंगे इतना ही हमने इस्टा लिया है दबाने के लिए तो चलिए इसे اسचिच कर लेते हैं कुटी पर कोटी को उसके बाद किसी कॉलर को यहां से अ ऐसा रखना कि किस तरीके से यहां से टिच करना है यहां से आंसे मिलाकर रख लेंगे औरहुमा घुमा गुमा गुमा के इस तरीके से रांड सेपों में हम यहां पर सिलाई लगा लेते हैं पहले यहां पर एक बात का दियां रखना है क्योंकि जो सोल्डर के लिए हम यहां पर दाब रखा है उसे यहां से थोड़ा के यह जो कपड़ा है इस तरीके से भाटादेखे यहां से इस तरीके से निक एक इसे थोड़ा दूर से क्योंका यह यह यहां पर यहां पर ज्यादा दब जाएगा तो फिर यहां पर खिच्छता रह wszा का थीर्ट करना। पहले से और फिर से सिल देना है तो फ्रेंड इसी तरीके से हमें श्टिच कर लेना है देखें हमने श्टिच कर लिआ है कॉलर अब इस से पलट कर इसे अंदर करके इस तरीके से यहां पर हमें सिलाई डाल देनी है, यहां पर हमें सिलाई डाल देते हैं, रोक लोगा, तो फ्रेंड हमने कॉलर स्टिच कर दिया है, देखिए, इसी तरीके से आपको भी कॉलर स्टिच करना है, और यहां पर सिलाई नहीं डालनी है, यहां पर सिलाई अच्छी लिए हमारा सीने की चौणाई थी वो तीस इंची उसका हाप हम पीछे के फ्रेंट में हम हाप लगा लेंगे कि अमरा आधा दिन चे पहले सी कट चुका है तो फो तो पुरा है नहीं तो उसके लिए हम पीछे सही लगा लेंगे पीछे वाले पार्ट पे हम 15 इंची पर दोनची छोड़ कर यहां पर लगाएंगे। जितना इधर छोड़ा है। यह द meals कांद Such the के अहलोड कि कमर पर था मारे सब्सक्राइब कर दा साड़े तरांची और साड़े तरांची पर यहां पर निशांद लीगे भ़ेल कि अहंते हैं है से गाले ते अर्स पर समय तरहें यहां पर इसे निशांद हुआ है और यहां पर कंभ का निसां लग चुका है ऐसी इस तरीकिया से पढ़ अध्र वे यहां पर मिला कर थी थोड़ा यहां पर सा ao कि यह पाइट रखें और सिलाई भाग देंगे और इसी तरीके से इदर लगा लिए इस तरीके से यहां से हमें एक इंची यहां से मोरना है इस तरीके से बैक साइड पर हम आधा आधा इंची लेकर आधा और सिलाई डाल देंगे प्रेंड यह अली सिलाई भी हमें डाल रुखी है और यह हमारा सेट होने के बाद इतना गया पाएगा इसमें हमारी पड़ी पड़ी होगी तो इसके लिए हम पहले यहां पर छोटी-छोटी लुपी बना के लगा लेते हैं यहां पर दो ती इस्टाप हमें कपड़ा रखना ह अपने दो इंची दो बना ना है इससे काट लेकर से बना लेने कपड़ा इससे बना यहां से एक छब्सक्षी सब्सक्राइब बनाएं और यहां से बनाना रखनाते हैं दो इंची में भी मोगा हमें पांच इस साइड करनी है और पांच इस साइड लगाने है यहां सेट कर लेके परपट्टिया इस तरीके से सिलके हम लगा के सिला ही लगा लेंगे लोगी है बाद में बोलगी है कि तुम्हें आसी है कि वहां पंडिया इंटाइम पर रोग को दिमांग खरब कर दे इस टॉप कर दो जाई बाद में परका है को दॉप कि तुम्हें कि तुम्हें कि अड़ बोलगी है कि तुम्हें